अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। राजस्थान में शनिवार दोपहर तक कोरोना संक्रमण के 177 नए मामले सामने आए हैं। इनमें सबसे ज्यादा मामले जयपुर में मिले हैं। शनिवार को जयपुर में संक्रमण के 122 केस दर्ज किए गए हैं, जिसके साथ ही जयपुर में संक्रमित मरीजों की संख्या 1500 के पार निकल गई है। इसके अलावा डूंगरपुर में 21, उदयपुर में 9, जोधपुर और भीलवाड़ा में 6-6, अजमेर में 4, सिरोही में 2, बाड़मेर, भरतपुर, चित्तौड़गढ़, झुंझुनू, कोटा, पाली और सीकर में संक्रमण का एक एक मामला सामने आया है। इसके साथ ही राजस्थान में संक्रमण का आंकड़ा 5000 के पास पहुंच गया है, जबकि मरने वालों की संख्या 125 हो गई है। बहरहाल बता दें कि जयपुर में पिछले कुछ दिनों से संक्रमण के मामलों में कमी नजर आई थी, लेकिन शनिवार को 122 मामले सामने आने के बाद जयपुर जिले में कोरोना का खतरा बढ़ता नजर आ रहा है। शनिवार शाम चार बजे तक जयपुर में 122 कोरोना पॉजिटिव सामने आए हैं, जिनमें से 116 मामले जयपुर जिला जेल में मौजूद बंदियों में मिले हैं। इससे पहले भी जेल अधीक्षक और 10 बंदी कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। अब इन सभी संक्रमितों के उपचार के लिए जेल में ही कोविड केयर सेंटर बनाया गया है। बता दें कि जयपुर सेंट्रल जेल में भी दो बंदियों में कोरोना संक्रमण पाया जा चुका है। राजस्थान में कोरोना संक्रमित मरीजों का आंकड़ा 4924 पर पहुंच गया है, जबकि मरने वालों की संख्या 125 हो गई है। इसी बीच मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने निर्देश जारी किए हैं कि हॉटस्पॉट और कर्फ्यू वाले एरिया को छोड़कर प्रदेश के भीतर एक जिले से अन्य जिले में जाने वाले लोगों को 14 दिन के क्वारंटाइन में नहीं रखा जाएगा। जिन लोगों में सर्दी, बुखार, खांसी, जुकाम जैसे लक्षण दिखाई दे, सिर्फ उन्हें ही क्वारंटाइन में रखा जाए।